सो हलो एन वेलकम तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का सोशल साइंस का फॉस चेप्टर का पाँछवा वीडियो तो आज के वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है दा स्टोरी ओफ मैप मेपिंग ठीक है कि यह जो मैप जो बनता है इसकी स् अनक से कोई आदमी सुबह उठा और उसने मैप बनानाय स्टार्ट कर दिया नहीं इसके पीछे बहुं सारी पुरानी स्टोरी है इसके बारे में हम लोग टेटेल में पढ़ने वाले हैं आप से कोशन पुछा जा रहा है कि आपको क्या लगता है कि पहले जमाने के लोगों को मैप की जरुरत क्यों पढ़ती रही होगी और वो मैप किस तरीके से बनते रहे होंगे ठीक है तो देखो मैप की जरुरत हमें इसलिए पढ़ती है क्योंकि हमें एक जगह से दूसरे जगह क्या करना होता है ट्रांसफर करना होता है चीजों को लोगों को सामान को तो अगर हम गलट डारेक्शन में निकल गए तो हमें जहां पर पहुंचना था वहां तो पहुंचनी पा तो Google Map में उस जगा को ढालते हो, फिर Google Map आपको क्या करते है, direction provide करता है कि नी, तो सेम पहले भी लोगों के पास Google Map तो नहीं था, तो उन लोग क्या करते थे, अलग-अलग तरीकों से map draw करते थे, और उसी map के थरूँक क्या करते थे, एक location से दूसरे location तक reach करते थे, चलो, start करत रहे हैं, it took more than 3000 years to develop the maps that we use today, आज जो हम लोग map उस कर रहे हैं, उस map का इतिहास जो है उसका हिस्त्री हो 3000 साल पुराना है, 3000 साल पहले से लोगों ने जो है map बनाना चालू किया, तब आज के डेट में हम इतने modern map पर पहुंचे हैं, ठीक है, human beings have been drawing maps since ancient times, human beings जब से उनका दिमाग का बत्ती जला, तब से उन्होंने जो है क्या क्या, map जो है बनाना start कर दिया था, ठीक है, but these ancient maps were quite unlike today's map, लेकिन पहले जमाने के जो map जो होते थे, वो आज के जमाने के map जैसे नहीं होते थे, वो बिलकुल अलग होते थे, they were mostly line diagrams and were not drawn a scale, वहाँ पर जो diagram बनाय जाते थे, ancient time मे उस पे क्या होते थे, सिर्फ line होती थी, ठीक है, उस पे कोई scale वगरा का ध्यान नहीं रखा जाता था, they pictorially depicted the earth's physical features, the map of the modern era are more scientifically developed, पुराने जमाने का जो map था, वो scientifically नहीं था, वो लोगों को जैसा समझ में आता था, वो ऐसा जो है क्या करते थे, ड्रॉ करते थे, ठीक है, लेकिन आज के date में हम लोग scientifically scale वगरे यूस करके बड़े जगह को छोटे जगह पे represent कर सकते हैं, तालाप को, मंदीर को, छोटे से जगह पर, छोटे से symbol से हम लोग क्या कर सकते हैं, represent कर सकते हैं, अब जैसे लोगों ने जो है क्या क्या उनके सोचने समझने की capability जब बढ़ते गई, तो वो जो है अर्थ के एक जगह से दूसरे जगह जो है क्या करना चालू कर दिये, move करना चालू किये, तो उनका अर्थ के लिए जो knowledge था वो क्या होने लगा, बढ़ने लगा, को उनको प बता चला कि यहां से 10 km दूर जाएंगे तो एक जगह जहां पर पानी है, फिर वहां से 5 km जाएंगे तो यहां पर पत्थर है, तो इस तरीके से जब human beings एक जगह से दूसरे जगह ट्रेवल करने लगे, तो उनको अर्थ का और भी knowledge मिलता गया, और अर्थ का जब knowledge मिलता गया वो एजिप्ट के लोगों के द्वारा किया गया था, जो के 3000 साल पहले की बात है, और सबसे पहले जो map ड्रॉ किया गया था, उसमें किसको किया गया था? जो नील रिवल है, जो कि अफरिका के सबसे बड़ी नदी है, उसके जो है किनारे किनारे पर जो जगह है, उसके में जो जगह है ना इस जगह का पहले जो है मैप जो है क्या क्या गया था बनाए गया था सबसे पहला ठीक है नॉमारडेस पटवारीस हैव मैप्स देट सो दा एग्रिकल्चर फिल्ड अफ देर विलेज दीस मैप सो हो ओंस वीच पीस ओफ लाइन और आज अचे देट में पहले देखो लोगों ने जो है नदी के किराने के area को जो है क्या क्या था mapp में ड्रॉक या गया था रेकिन आज आज आपको अपने गाउं का मैप के बारे में अगर information चाहिए कि कौन सी जमीन किसी है तो उसका information किसके पास रहता है पटवारी के पास आप लोगों ने डेफिनिटि पटवारी वर्ड जो है सुना होगा आपके गाउं में भी आते होंगे तो पटवारी के पास क्या होता है पूरा मैप रहता है जिसके थूरू क्या करके बता देता है कि यह जो पर्टिकुलर जगह है यह ज रही कैसे दिखता था जो कि आज के मैप से बिल्कुल भी क्या है मैच नहीं करते हैं बिल्कुल क्या है वो different है ठीक है चल आगे बढ़ते हैं The oldest map of the world is a clay tablet from the babylon present day Iraq पूरी दुनिया का जो सबसे पुराना जो map जो draw किया गया था वो babylon में draw किया गया था babylon जो है आज के date में अगर हम लोग बात करें तो Iraq में है वो ठीक है made around 600 BCE it shows the city of babylon the tigris and the euphrates rivers mountains island and the surrounding seas मतलब उस समय जो map जो बनाए गया था वो लगबग लगबग 6000 BC पे जो है बनाए गया था जिसमें babylon सहर को जो है बताए गया था babylon सहर में mountains river island साब को जो है वहाँ पर जो है क्या क्या गया था बताए गया था this was the world the people of the age new this map is currently kept in the British museum और यह जो सबसे पुराना जो map है जो की babylon का बनाए गया था वो आज के date में कहां पर रखा गया है सबसे पहले जो है ग्रीस के लोगों ने ही map draw करने की skill जो है acquire की थी hecateus prepared a map of the world sometimes during the 5th or 6th century BC he lived near the Mediterranean sea in those days people did not believe the earth was round अब देखो सबसे पहला जो map जो draw किया गया था उस समय जो है ग्रीस के लोगों ग्रीस का एक आदमी था उसने जो है क्या क्या गया था उसने draw किया गया था जिस आदमी ने draw किया गया था वो कहां रहता था Mediterranean sea के पास जो है रहता था और ऐसे समय पर map को draw किया गया था ग्रीस के लोगों के द्वारा जिस समय पुरी दुनिया के लोग ये मानते थे कि जो earth है वो round नहीं है मतलब उस समय map draw किया गया था सोच सकते हो कि उस समय के लोगों की जो है thinking कितनी आगे की थी they believe it was shaped like a saucer and the Greece as its center that world was divided into two continents Europe and Asia और उस समय 600 BC के आज पास पुरी दुनिया में ये concept था कि हमारा जो earth है वो flat है और सबसे center में कौन है Greece है Greece के left और Greece के right में दो continent divided है एक continent को उन लोग बोलते थे Europe और दूसरे continent को उन लोग क्या बोलते थे Asia उस समय इतनी technology develop नहीं हुए थी लोगों को पता नहीं था कि earth जो है round shape में है तो लोगों ने उनको क्या क्या पत्थर फेक फेक कर मार डाला बहुँ सारे 2-3 scientists ऐसे थे जिन्होंने जब पहली बात लोगों के सामने बोला कि Christian लोगों के सामने बोला Christianity में ये था कि earth को वो क्या मानते थे round shape नहीं मानते थे और पूरे Europe में ये ही चलता था Christianity ही चलती थी superior थी तो जब कोई Christianity के against में कुछ बोलता था तो वहाँ पे उन लोगों को मार दिया जाता था कि तुम धर्म के खिलाब बोल रहे तुम religious के खिलाब बोल रहे तुम हमारे God के against में बात कर रहे हो करके जबकि बात में वही बाते जो है कौपर निकस ने उसके बाद जो है बहुँ सारे अलग-अलग लोगों ने प्रूफ करके बताया कि हाँ भाई अर्थ हमारा फ्लैट नहीं है हमारा अर्थ कैसा है round है करके लेकिन पहले स्टार्टिंग में जीन लोगों ने बातें की थे उनको जो है मरना पड़ा था दर रोमन एम्पार रोस टु पावर फॉल्विंग दीकलाइन अब ग्रिक स्टेट इस टरिटरी एक्स्टेंड फरंस इतली एं ब्रिटिन टर्की देखो, सबसे पहले जो है ग्रीस में जो है Roman Empire का जो है क्या था रास था लेकिन जो Roman Empire था ग्रीस में जैसे-जैसे weak होता गया अब इनकी territory जो है छोटोटे पार्टो में ज्या होने लगी डिवाइड होने लगी जैसे France, Italy, British, Turkey The most well known geographer of the time was the Plotomy यह जो सबसे पहला है प्लोटेमी इसको बोलते हैं ठीक है अब इसको प्रोनुटेशन कैसे भी कर सकते हो तो सबसे पहला जो ग्राफर ता जिसमें map draw क्या था वो प्रिटलुमी है और उसी ने सबसे पहले latitude और longitude को बारे में सबसे पहले समझा कि latitude और longitude क्या होता है Based on this concept he draw a map of Europe and the world the eastern boundary of the map was China and the western boundary was Spain and the neighboring countries और उसने जो map draw क्या उसमें सबसे east में किसको रखा था चाइना को सबसे west में किसको रखा था उसने यहाँ पर देखो किसको रखा था सबसे west में Spain को रखा था और उस समय इसने इस तरीके से map draw किया गया था और superior में कौन था देखो Neil River Neil River कहां से निकलती है Africa continent से तो इन्होंने ग्रीज को superior रखा था बाकि सारे states बाड़े बाकि सारे countries को इन्होंने ज़्यादा importance नहीं दिया था और उस समय देखो India Ocean जिसको हम लोग आज इंडियन ओशन के नाम से जानते हैं न उसको जो है Indicus Oceanus के नाम से जो है जाना जाता था तो हमारे Asia continent पहले भी था और आज भी है Europe continent और Asia continent पहले इसके map जो है draw किये गये थे ठीके After the downfall of Roman Empire in 2nd century Europe went through a period when the scientific thinking was suppressed and which continued until the 7th century CE देखो जब Roman Empire जो है 2nd century में खतम होने वाला था यह खतम हो चुका था उस समय जो है जो scientific जो सोच थी लोगों की जो सोचते थे कि अर्थ ऐसा होगा, अर्थ ऐसा होगा, अर्थ का map draw करेंगे, अर्थ का map हम लोग इस तरीके से draw करेंगे, ऐसे draw करेंगे अर्थ ऑफ कार्टोग्राफि ऑल्सो स्टैगन डिरिंग इस पिरेड और 2nd century से लेके 7th century के बीच में लगभग 500 सालों तक इस फिल्ड में जो है कोई भी काम जो है नहीं हुआ था ठीके, the famous अरब कार्टोग्राफर मुहम्मद अल इदरिसी who made map for his king rose to prominence in the 11th century अब देखो 7th century तक कोई map नहीं बना था डारेक्ट 11th century में जो है अरब का एक कार्टोग्राफर जिसका नाम ता मुहम्मद अल इदरिसी इसने अपने राजा के लिए एक map जो है ड्रॉ किया था one unusual feature of map of this royal कार्टोग्राफर was that he saw the southern direction towards the top and the northern direction towards the bottom और इसने जो map ड्रॉ किया था ड्रॉ किया था उसमें जो है उसने क्या रखा था उपर वाले साइड में south को रखा था और नीचे वाले south में किसको रखा था north को जो है रखा था also Arabia was placed at the center of his world और जिस कार्टोग्राफर ने map draw किया था उसने क्या क्या था और आपको सबसे center में रखा था obvious ही बात है कोई भी आदमी जब अपना map draw करेगा चाहे हो France का हो चाहे इंडिया का हो चाहे Britain का हो कहीं का भी हो वो center में अपने आपको रखेगा तो center में किसको रखा अपने जगा को रखा और बाकी सारे maps को इसने draw किया तो यह रहा हमारा map का थोड़ा सा history एक paragraph और बाचे है इसको हम लोग read कर लेते हैं अब देखो 11th century तक तो ज़्यादा trend ज़्यादा interest नहीं थी लोग में आपको पढ़ने या जानने या बनाने में लेकिन 13th century के बाद लोग क्या कि map को लेकर बहुँ ज़्यादा interested हुए क्यों क्योंकि जब 13th century आया तो उस समय navigation system हमारा ocean के थुरू बहुत बढ़ गया था मतलब लोग ocean के थुरू एक जगा से दूसरे जगा क्या करने लगे थे move करने लगे थे even business भी start हो गए थे ठीक है तो अब अगर आपको business करना है Britain से, Indonesia में, India में, Sri Lanka में तो ocean में तो कोई left right रहता नहीं हो ocean तो बहुत दूर दूर तक कुछ समझ में ही नहीं आता है तो इसलिए लोगों को जो है किसकी ज़रूरत पढ़ती थी map की ज़रूरत पढ़ती थी उसी समय जो है कौन-कौन famous थे देखो Marco Polo थे, Columbus था, Vasco Digama था Magalan था और Captain Cook था इस तरीके के बहुत सारे लोगों को जो अपने जहाजों को एक जगा से दूसरे जगा move कराने के लिए इनको map की ज़रूरत पढ़ती थी और इसी टाम दुनिया का सबसे पहला globe जो है बना हुआ था The printing price was also invented in Europe in 15th century making it possible to print map अब देखो 15th century के आते आते जो है printing machine भी तयार हो गया था तो अब map जो है क्या था पहले के comparison में ज़ादा reliable था ज़ादा लोगों तक reach करता था map कोई भी आदमी purchase कर सकता था और उसको read करके अपने business को continue कर सकता था So it was the navigators who winded the scope of map mapping improved the standing of the art of cartography तो map को सबसे interesting और सबसे ज़ादा develop कराने में जो सबसे बड़ा contribution है वो किनका है navigators का है क्योंकि उनको एक जगा से दूसरे जगा navigate करना रहता था और business करना रहता था तो इनहीं के बदावलत जो है map जो है इतना ज़ादा develop जो है हो पाए था ठीके अगले वीडियो में हम अच्छे एक और थोड़ा सबज गया Marco Polo जिसका जो birth है 1254 से लेके 1324 है set out his journey from the city of Venice in Europe following a land route he reached the China traveling through Turkey and Jerusalem अब देखो Marco Polo ने जो है क्या क्या था Europe के Venice सहर से जो है अपनी journey start की थी और वो जमीन के थूँ मतलब sea route के थूँ नहीं आया था land route के थूँ वो कहां पहुँचा था चाइना और चाइना पहुँचने के लोड तर्की जेरुसिलम ये सारे जगों से जो है क्या क्या था travel करके गया था taking a sea route from east China he reached Vietnam the Malay Peninsula, Sumatra, Nicobar, Iceland, Sri Lanka and the western coast of Indian continent और Marco Polo ने जो है पहले तो क्या क्या जमीन के थूँ चाइना पहुँचा चाइना के east वाले जगा से जो है इंडिया में पहुँचा था तो वो कुछ travel जमीन के थूँ किया था और कुछ travel जो है ocean के थूँ किया था तो इस तरीके से map की हिस्टी हमें देखने को मिलती है अगले वीडियो में फिर हम लोग वासको डिगामा के बारे में